अब बात करते हैं sovereign right of the taxation. ये हमारी जो निर्मला सीतारमन जी जो हैं, दोबारा सुनना, हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी, इन्होंने राज्यसभा को संबोधित करते हुए बताया है, ठीक है, कि सरकार कोई फोकट में टैक्स थोड़ी ना ले रही है आपसे। आप कह रहे हो सरकार डीजल पे, पे टैक्स पैसा ले रही है, सरकार पेट्रोल पे पैसा ले रही है, सरकार कोई बेमतलब में पैसा थोड़ी ना ले रही है। उन्होंने बताया कि हमारी सरकार बहुत बढ़िया सरकार है, जो अभी बीजेपी लेड गवर्नमेंट है, क्योंकि हमने टैक्स के अंदर बहुत सारे सुधार किए हैं। जो पुराने टाइम पे प्रणब मुखर्जी के टाइम पे 2012 के अंदर में जो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन ऐड किया गया था, वो वोडाफोन वाला केस याद है, वोडाफोन, वोडाफोन वाला, ठीक है, तो वो केस इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो याद रखना आपको। तो उसका वो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का ही है। रेट्रोस्पेक्टिव क्या होता है, देखो आज तारीख है 14 अगस्त, सरकार ने आज कोई नियम पास किया 14 अगस्त दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस को, तो ये आज से लागू होगा ना इसके बाद। लेकिन सरकार कह दे नहीं नहीं पास आज हुआ है लेकिन ये लागू हो रहा है 2012 से, तो इसको बोलते हैं हम रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन, कि पीछे से लगा रहे हो आप टैक्सेशन को, ठीक है। तो निर्मला सीतारमन जी ने यही कहा कि हम जो कर ले रहे हैं ना वो संविधान के दायरे के अंतर्गत ले रहे हैं, हम कोई बिना मतलब का टैक्स तो ले नहीं रहे। जो टैक्स ले रहे हैं हम, जो सरकार टैक्स कलेक्ट कर रही है, that is under the sovereign right of taxation, ये सरकार का अधिकार है। जो उल्टे पुल्टे टैक्स थे हमने खुद बंद कर दिए, ये निर्मला सीतारमन जी ने कहा है। Finance ministry minister Nirmala Sitharaman said in Rajya Sabha on Monday, we are keeping the sovereign right of India to tax absolute intact. ठीक है, हमारा अधिकार है, सरकार का अधिकार है, ठीक है, केंद्र सरकार का एक सॉवरिन राइट है और उस राइट को हम क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं, उस राइट को हम इंटैक्ट रखते हुए ये काम कर रहे हैं। The BJP led government recently decided to withdraw the retrospective taxation. ठीक है, मैंने बताया जो IT laws है, IT act के तहत में जो रेट्रोस्पेक्टिव इनकम टैक्स के तहत जो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का कानून था उसको अभी अभी हटा दिया गया है दोस्तों। ये कानून आपके यहाँ पे मार्च दो हज़ार बाईस बारह के अंदर, उस समय जब प्रणब मुखर्जी जी फाइनेंस मिनिस्टर थे तब ये कानून लाया गया था, उसको हटा दिया गया है। ये IT अधिनियम में सुधार करते हुए जो पूर्वव्यापी कराधान है, इसको बोलते हैं रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं पूर्वव्यापी कराधान है, इसको संशोधित करके हटा दिया गया है। सॉवरिन राइट ऑफ टैक्सेशन होता क्या है सर? देखो इंडिया के अंदर में ना कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर दी है सरकार को कि वो टैक्स लगा सकती है आपके ऊपर, ठीक है, टैक्स लगा सकती है किसी भी इंडिविजुअल के ऊपर, आप व्यक्ति हो तो आप पे लगा सकती है, किसी संस्था के ऊपर भी टैक्स लगाए जा सकते हैं, ठीक है, और ये सरकार का राइट है, सरकार की अथॉरिटी है, और सरकार ये इस अथॉरिटी का एक्सरसाइज किसके अकॉर्डिंग करती है, अकॉर्डिंग टू द लॉ। ऐसे बिना कानून के आप पे, ठीक है, आपके ऊपर कानून टैक्स लगाए जाएंगे, बट केवल और केवल वही टैक्स आप पे लगाए जाएंगे, ठीक है, जो किसके तहत में होंगे, जो किसके अंतर्गत में होंगे, ठीक है, जो आपका बेसिकली अथॉरिटी कानून के तहत में होंगे वही लगेंगे। Any tax being charged has to be backed by the law passed by the legislature और द पार्लियामेंट। जब भी कोई टैक्स लगाया जाता है ना तो उसके लिए कानून बनाना पड़ता है। पार्लियामेंट, अगर केंद्र सरकार ने लगाया तो पार्लियामेंट कानून बनाएगी, और अगर राज्य सरकार ने लगाया है तो उसमें राज्य का जो स्टेट लेजिस्लेचर है वो कानून बनाएगा। बिना कानून के सरकार जो है वो आपसे टैक्स वसूल नहीं कर सकती। टैक्स इज नॉट वॉलंटरी। अब टैक्स ऐसा नहीं है कि आपकी इच्छा कर रही है तो आपने दे दिया, टैक्स ऐसा नहीं है, इट्स नॉट वॉलंटरी पेमेंट, है ना, इट्स नॉट डोनेशन, ये कोई डोनेशन नहीं है, but it is enforced contribution, contribution enacted pursuant in the legislative authority. ये आप पे जब थोपा, मतलब थोपा नहीं कहेंगे, ये आप पे एनफोर्स किया जाता है, ठीक है, अथॉरिटी के द्वारा, लॉ के द्वारा ये आप पे एनफोर्स किया जाता है। Taxation India it comes under three tier system. सातवीं जो अनुसूची है भारत की, इंडिया का जो सेवेंथ शेड्यूल है, उसके तहत में टैक्स को थ्री टायर सिस्टम में बांटा गया है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स लगा सकती है, स्टेट गवर्नमेंट टैक्स लगा सकती है, लोकल गवर्नमेंट भी टैक्स आपका लगा सकती है। तो थ्री टायर सिस्टम इसमें बनाए हैं, ठीक है। सेवेंथ शेड्यूल के अनुसार जो हमारी सातवीं अनुसूची है उसके तहत टैक्सेशन को तीन भागों में यहाँ पे बांटा गया है। There is no separate head under the concurrent list, meaning the union and state have no concurrent power of the taxation. मतलब ऐसा कोई नहीं है, जैसे कंकरेंट सूची होती है ना सातवीं में, जैसे आपका कानून बनाने में होती है, अब ऐसी कोई कानून में यहाँ पे ऐसी सूची नहीं है कि कोई ऐसा कानून हो जिसमें केंद्र भी का टैक्स लगा सकता है, और मतलब टैक्सेशन के मामले में कोई कंकरेंट लिस्ट नहीं है। तो ये बात याद रखना है, there is no concurrent list in the matter of taxation. Tax लगाने में कोई कंकरेंट लिस्ट आपकी यहाँ पे नहीं होती है, ठीक। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।